जरा तु सोच मन मूरक इस दम का क्या ठीकाना है निकर जवरू हो जाएगी ना अपना है ना बेगाना है ना भाई है ना बंधू है ना खोई खास वापना जरा तुम गौर से देखो तो ये मतलब का जमाना है जितना जमाना है ना अगर गवर से आप देखोगे तो ये पूरा मतलब का जमाना है क्योंकि आपके साथ में ना कोई आया है ना जाएगा कभीर सहय पढ़ते हैं लिखते क्या है एक दिन मत्या में सबही के सिंगार होई वो जब पिंजरा से पंची फरार होई वो जब पिंजरा से सुगना फरार होई एक दिन मट्मियां में सबही केसी गार होई वो जब पी धेरा से पंची फरार होई वो जब पी धेरा से उखना फरार होई और जिस दिन इसे पिंजडे से पंची उड़ जाएगा आपके घर वाले करेंगे क्या नाती न तेतार काम नहीं आई है नाती और गावो के लोकवा सब खाड़े रही जई है गावो के नाती न तेतार काम नहीं आई है कावो के लोकवा सब खड़े रही जई है केवल भाई भतीजे सब कहार होई केवल भाई भतीजे सब कहार होई और जब पींजरा से अंची फड़ार होई और जब पींजरा से तो गेना फड़ार होई केवलो भतीजे बस्तार बद़ा होई कR這樣子 करता भतीजे ऑगण को कि तो तो बढ़े और महिल और अटारी सब यह रह जाएगा धन और दोलत कोई साथ नहीं जाएगा धन और यह दुनिया में जितना कुछ आप कमाते हो नूँ धन दोलत हीरे मोती परिवार यानि जितना भी है सब कुछ तुमारा महिल अटारी सब यहीं पर रह जाएगा केवल दो कचित कप डावो हार होई और जब पीजरा से पंची फरार होई और जब पीजरा से पंची फरार होई जाएड़ जाएड़ याएड़ बणो याएड़ अन्तिम ले में कभी इससार करते क्या है कहत कपीर उतास सुनो भाई समझो कहत कपीर उतास सुनो भाई समझो राम नाम का कर ले मुझ सुमीरन तोहरे जीवन की मगियों पेवजाड होई जब पीजडा से पंची फरार होई एक दिन मटियां में सपही के सिगार होई ओ जब पीजडा से पंची फरार होई जब पीजडा से पंची फरार होई बोली संचे दरबार की